हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं semester 1 Ranchi University का AEC mil hindi का पेपर एग्जाम पैटर्न, सब्जेक्टिव होंगे कि ऑब्जेक्टिव होंगे, इसका एक एक नंबर का कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 15 नंबर का कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है जो हम पढ़ के जाएंगे और एग्जाम में आएंगे। ठीक है, सब कुछ चर्चा करने वाले हैं। चैनल पर अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। ये हमारा है AEC mil hindi के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो आपका AEC mil hindi का जो पेपर होने वाला है टोटल 50 मार्क्स का होगा आपको। ठीक है, और यहाँ पे जो टाइमिंग लिखा गया वो 3 आवर्स लिखा गया। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं 3 घंटा का समय लिखा गया, लेकिन आपको 3 घंटा का समय नहीं मिलेगा। ठीक है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 या 2 घंटा का समय मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपका जो क्वेश्चन रहेगा वो 2 ग्रुप में रहेगा। अभी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का भी हम बात करेंगे। ग्रुप ए में रहेगा, ग्रुप बी में रहेगा। ग्रुप ए में आपका 5 क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, शॉर्ट टाइप्स का क्वेश्चन रहेगा, ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं रहेगा। ठीक है, सीधे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, उसका आंसर आपको एक शब्द में या एक लाइन में देने होंगे और सिलेबस के अंदर से ही पूछा जाएगा। 5 क्वेश्चन रहेंगे एक एक नंबर का, जो कि आपको आंसर खुद लिखना है, वहाँ पे ऑप्शन नहीं रहेगा। उसके बाद ग्रुप बी में, ग्रुप बी में आपका 15-15 नंबर का आपके पास यहाँ पे टोटल 5 क्वेश्चन होंगे। दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा, यानी टोटल आपके पास 5 क्वेश्चन होंगे। ठीक है, और उस 5 क्वेश्चन में से आपको किसी भी जो भी आपको आता है उसमें से 3 प्रश्न का उत्तर देना है। मान लो दूसरा आ रहा है, चौथा आ रहा है, पाँचवा आ रहा है, तो आप दूसरा, चौथा, पाँचवा की आंसर दे सकते हैं। ये 15-15 नंबर के 5 में से आपको कोई 3 ही का उत्तर देना है। तो इधर हो जाएगा आपको 15 गुने 3 यानी 45 और 5 मार्क्स ऊपर आने की 50 मार्क्स का टोटल हो जाएगा आपका। इसका कोई भी इंटरनल एग्जाम नहीं होता, सीधे सीधे फाइनल में 50 में से 50 क्वेश्चन का आपको एक्सटर्नल एग्जाम यानी कि फाइनल एग्जाम दे करके आना होता है। अब बात रही ऑब्जेक्टिव आएंगे कि सब्जेक्टिव, तो देखिए ना ऑब्जेक्टिव आने वाला आपका, ठीक है, ऑब्जेक्टिव आपका क्वेश्चन नहीं रहेगा, बल्कि एक एक नंबर का 5 वो रहेगा, वो उस भी आपका खुद से आंसर लिखना है, वहाँ पे आपको ऑप्शन नहीं दिया रहेगा। ठीक है, पेपर पूरा का पूरा सब्जेक्टिव आएंगे, बाकी जो 15-15 नंबर का ये भी आपको लिखना ही पड़ेगा। तो ऑब्जेक्टिव एक भी नहीं देखने को मिलेगा आपको, सारा का सारा सब्जेक्टिव पेपर होंगे। ठीक है, अब देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या होने वाला है। तो देखिए ये इसका है सिलेबस। ठीक है, सिलेबस में 2 ही यूनिट है, इकाई नंबर 1 जिसको बापू दिया गया, ठीक है, जो कि दिनकर जी के द्वारा लिखा गया है, और दूसरा आपको पारिभाषिक शब्दावली, व्यवहारिक हिंदी, कार्यालय हिंदी, वित्तीय हिंदी और तकनीकी हिंदी, ये सब के बारे में आपके पास पूछा जाएंगे आपके क्वेश्चन आपके पेपर में। ठीक है, तो इसके बाद हम बनाएंगे आपका क्वेश्चन। ठीक है, तो जो जो क्वेश्चन हम आप सभी के लिए बनाएंगे Ranchi university AEC mil hindi के लिए, वो आपको पढ़ के जाना। हम बापू के बारे में बताएंगे आपको, ठीक है, दिनकर जी के बारे में। ठीक है, उसके बाद पारिभाषिक जो शब्दावली है ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्यवहारिक हिंदी, कार्यालय हिंदी, वित्तीय हिंदी, तकनीकी हिंदी, सभी से रिलेटेड हम वीडियो बनाएंगे, आपको देख करके जाना, बहुत ही आसान तरीके से बताएंगे और भी आगे पेपर का तैयारी करवाएंगे। इसके लिए आप चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। ठीक है, इंपॉर्टेंट जो भी क्वेश्चन है वो सभी का आंसर हम करवाएंगे आपको, और एक एक नंबर का भी क्वेश्चन करवाते जाएंगे साथ साथ में। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।